अपना स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। गणित शिक्षण की इस क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, आज हमारी इस गणित शिक्षण की तीसरी क्लास है। कल की क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था गणित की प्रकृति के बारे में, गणित के साथ ही साथ जो है गणित के जो अवस्थाएँ थी, महत्वपूर्ण अवस्थाओं के बारे में डिस्कस किया था। आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं फ्रेंड वह है एनसीईआरटी के अनुसार गणित के जो उद्देश्य बनाए गए उन पर जो है एक एक करके जो हम लोग जो है चर्चा करने वाले हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रतिवर्ष परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए टॉपिक आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो सभी लोग जुड़िएगा और यह वीडियो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए क्लास को प्रारंभ करते हैं। हम लोग पढ़ने वाले फ्रेंड एनसीईआरटी के आधार पर जो है गणित के उद्देश्य के बारे में एक एक करके इन उद्देश्यों को समझेंगे और जितने प्रकार के प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं उन प्रश्न, संभावित प्रश्नों को भी जो हम चर्चा करेंगे। तो चलिए, तो गणित के उद्देश्य क्या होते हैं? तो गणित विषय जो बालक के गणितीकरण, जी जी हाँ, गणित का उद्देश्य होता है कि गणित ऐसा विषय है जो बालक का गणितीकरण कर दे। मतलब क्या है कि उन्हें गणित नामक जो गणित नामक जो अवधारणाएं हैं उससे परिपूर्ण कर दे। मतलब क्या, उसको अच्छी तरीके से वह आत्मसात करने लगे, ऐसी प्रवृत्ति उनके अंदर विकसित कर दे, जो तभी तो तभी आपका गणित शिक्षण का उद्देश्य सफल होगा। चलिए इसमें कर एक एक करके पॉइंट है उसके बारे में जिक्र करेंगे। इन पॉइंटों से प्रश्न प्रतिवर्ष बनते चले आ रहे हैं। तो चलिए, पहला है एक गणितीय पोर्टफोलियो की विषय वस्तु। एक गणितीय पोर्टफोलियो की विषय वस्तु के बारे में चर्चा करना है हमको। एक पोर्टफोलियो में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को सम्मिलित किया जा सकता है जिन पर एक विद्यार्थी एक विशेष समय में अवधि में कार्य कर सकता है। जी हाँ, पोर्टफोलियो का मतलब होता है फ्रेंड कि एक टाइम ड्यूरेशन का मतलब एक टाइम ड्यूरेशन को बनाना जिसके अंतर्गत क्या है एक कार्य संपन्न किया जा सके। उस टाइम ड्यूरेशन के बीच को जो चक्र को हम लोग पोर्टफोलियो के नाम से जानते हैं फ्रेंड, कि मतलब एक पोर्टफोलियो में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को सम्मिलित किया जा सकता है जिस पर एक विद्यार्थी एक विशेष समय की अवधि में काम कर सकता है। मतलब पोर्टफोलियो के अंतर्गत क्या करते हैं फ्रेंड, हम एक जो है क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को ध्यान में रखते हुए एक ऐसी समयावधि निश्चित करते हैं जिसके अंतर्गत बालक जो है रहकर कार्य कर सके और अपना फीडबैक दे सके। मतलब उसमें क्या है, वह कार्य कर सके तथा समस्याओं का समाधान करने के पश्चात अपनी फीडबैक, अपनी प्रतिपुष्टि को भी वह उसमें दे सके और यह अंत में यह रिजल्ट पता चल सके कि बच्चा उस कार्य में कितना सफल हुआ है और कितना असफल हुआ है। ये पूरी प्रक्रिया जो है पोर्टफोलियो के अंतर्गत रखी जाती है। तो कुछ इसके मतलब कुछ सुझाव के मतलब बिंदु दिए हैं, इसके बारे में जो है डिस्कस करेंगे। चलिए, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न इसमें क्या क्या होने चाहिए। मुक्त उत्तर वाले प्रश्न होने चाहिए, एक सामूहिक प्रोजेक्ट की रिपोर्ट होनी चाहिए, विद्यार्थी द्वारा प्रस्तुत किए गए या पूछे गए प्रश्न होने चाहिए, एक छोटा सा प्रोजेक्ट होना चाहिए और समाचार पत्र पत्रिकाओं के लेख होने चाहिए, समस्या हल करने के लिए कार्य होने चाहिए। मतलब कुछ इसके जो सुझाव बिंदु है, सुझाव के एक बिंदु है, इनमें से जो है इन बिंदु को जो है इसमें जो है रखा जाता है पोर्टफोलियो के अंतर्गत। आगे पढ़ेंगे जो है हम लोग रूब्रिक के बारे में। तो रूब्रिक जो है ये पूछा जाता है, रूब्रिक क्या होता है। जैसे एक टर्म आपसे पूछा जाएगा कि गणित में रूब्रिक से क्या आशय है, तो रूब्रिक का आशय होता है फ्रेंड, यह लिखित मार्गदर्शन प्रदान करता है, यह लिखित मार्गदर्शन प्रदान करता है जिससे शिक्षक विद्यार्थियों के कार्यों का मूल्यांकन किया जाता है। ठीक है, जिससे शिक्षक के द्वारा विद्यार्थी के कार्यों का मूल्यांकन किया जाता है। मतलब रूब्रिक एक लिखित मार्गदर्शन प्राप्त करता है जिसके द्वारा शिक्षक क्या है विद्यार्थियों के कार्यों का मूल्यांकन कर सकता है। रूब्रिक क्या करता है, मूल्यांकन के लिए मार्गदर्शन का कार्य करता है। ठीक है, रूब्रिक जो होता है मूल्यांकन के लिए मार्ग निर्देशन का समुच्चय होता है, मार्ग निर्देशन का समुच्चय होता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि यह एक संग्रह होता है जिसमें मूल्यांकन संबंधित विभिन्न निर्देशों को निर्देशों को संग्रहित किया जाता है और तत्पश्चात कार्य किए जाते हैं। जो मूल निर्धारित किए जाने वाले अभिलक्षणों को सुस्पष्ट और प्रदर्शन कर एक रेटिंग स्केल के साथ व्यक्त किया जाता है। कहने का मतलब फ्रेंड, रूबिक क्या करता है, मूल्यांकन को, रूबिक का देखिए सीधा सीधा मतलब क्या है, रूबिक क्या करता है, एक जो है एक रेटिंग पैमाने के माध्यम से, एक रेटिंग स्केल के माध्यम से क्या करता है, बच्चों के मूल्यांकन को व्यक्त कराता है कि वह मतलब जो एक स्केल होता है, स्केल के तरीके से क्या करता है, उसमें जो मेजरमेंट लिखे रहते हैं उस मेजरमेंट के हिसाब से वह मापन करके उनके मूल्यांकन को मूल्यांकन का आंकिक प्रदर्शन करता है। मतलब इस बच्चे का इस रेटिंग स्केल से इस प्रकार का मूल्यांकन रहा है। तो एक मतलब कह सकते हैं गणितीय प्रणाली से मूल्यांकन को जोड़ा जा सकता है। जैसे जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मूल्यांकन क्या होता है, मूल्यांकन एक मौखिक प्रक्रिया होती है, लेकिन रूबिक जो होता है मूल्यांकन को एक गणितीय रूप देता है। किस रूप में देता है, आप सभी लोगों ने भी देखा कि यह क्या एक रेटिंग स्केल के माध्यम से है वह मूल्यांकन को व्यक्त करता है। तो इस प्रकार से रूबिक जो है कार्य करता है। I hope आप लोग रूबिक को समझ जाएंगे। एक बार पुनः रूबिक को इंपॉर्टेंट करेंगे, रूबिक को जो है रिवीजन करेंगे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि गणित शिक्षण में रूबिक से क्या आशय है। चार विकल्प आपके सामने दिए रहेंगे, लेकिन आपको जो सही विकल्प चुनाव करना है वह है गणित एक ऐसा यंत्र होता है जिसके जिसके द्वारा बच्चों के जो है मूल्यांकन, बच्चों के मूल्यांकन को रेटिंग दी जाती है, बच्चों के मूल्यांकन का रेटिंग स्केल पर जो है पैमाना निर्धारित किया जाता है। चलिए रिवीजन कर लेते हैं। देखिए रूबिक के बारे में, तो रूबिक क्या करता है, लिखित मार्गदर्शन प्रदान करता है जिसे शिक्षक विद्यार्थी के कार्यों का मूल्यांकन किया जाता है। जी हाँ फ्रेंड, पहला पॉइंट ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि रूबिक का कार्य क्या होता है, तो ये एक लिखित मार्गदर्शन प्रदान करने वाला यंत्र होता है जिसे शिक्षक विधियों शिक्षक विधियों शिक्षक विद्यार्थियों के कार्यों का मूल्यांकन कर सकते हैं। रूबिक मूल्यांकन के लिए मार्गदर्शन मार्ग निर्देशन का एक समुच्चय है जो मूल्य निर्धारित किए जाने वाले अभिलक्षण तथा सुस्पष्ट प्रदर्शन तो एक रेटिंग स्केल के साथ व्यक्त करता है। आगे बढ़ेंगे, एक निश्चित इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। चलिए क्या करें, एक निश्चित एक निश्चित स्केल मापदंड जो है, एक निश्चित स्केल मापदंड के बारे में, और वह जो क्या करता है, एक निश्चित स्केल मापदंड बनाता है कि मतलब इन इन मापदंडों को इन मूल्यांकन के अंतर्गत रखा जाएगा, इन इन मूल्यांकन श्रेणियों के अंतर्गत रखा जाएगा। दूसरा, स्केल के प्रत्येक स्केल के प्रत्येक बिंदुओं के लिए प्रदर्शन की एक व्याख्यान करने के पूर्व अभिलक्षणों की सूची तैयार की जाती है। मतलब क्या होता है कि जैसे जो रेटिंग जो रेटिंग स्केल वह बनाया है मूल्यांकन की जांच करने के लिए, रूबिक नामक जो आपका रेटिंग स्केल है, उसमें क्या होता है, हम लोग एक पैमाना सेट करते हैं कि इस बिंदु तक इन प्रकार इन अभिलक्षणों वाले बालक रखे जाएंगे, इस पॉइंट तक इन अभिलक्षणों वाले बालक रखे जाएंगे। ये चीज़ें पहले से पूरे तरीके से निर्धारित होती हैं। यदि बच्चा इन इन लक्षणों को प्रदर्शित कर रहा है तो मूल्यांकन के तत्पश्चात हमको यह वो उसको हम यह अंक प्रदान करेंगे। तो आप लोग समझ सकते हैं कि मतलब जैसे जैसे हम छोटा सा एक, एक रूलर का एग्जाम्पल लें जिसमें एक से लेकर लगभग एक से लेकर जो है दस सेंटीमीटर तक के, सॉरी दस मीटर कह सकते हैं एक से लेकर जो है लगभग बीस से पच्चीस सेंटीमीटर तक के खाने बने होते हैं। तो उनके माध्यम से क्या करते हैं, उसी के माध्यम से मूल्यांकन का भी एक रेटिंग स्केल बनाते हैं और उसमें कुछ बिंदु तक निर्धारित करते हैं कि इन इन लक्षणों वाले जो बालक हैं वह इस कैटेगरी में रखे जाएंगे। ठीक है, विद्यार्थियों के लिए एक स्पष्ट प्रदर्शन का भी लक्ष्य इसका उद्देश्य होता है। मतलब ये है एक पैमाना सेट करता है कि जिससे बच्चे क्या है बेहतर से बेहतर जो है मूल्यांकन के दौरान बेहतर से बेहतर अंक अर्जित कर सके और अपनी अपनी जो है मतलब एक प्रतिभा है उसको जो है और भी अच्छे बेहतर तरीके से निखार सकें और आगे बढ़ सकें, क्योंकि ये उनके पूरे व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जाता है। जी हाँ, ये उनके पूरे व्यक्तित्व का मूल्यांकन करता है। आगे बढ़ेंगे तो ये हो गया आपका हमारा रूबिक के बारे में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ लिया है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड गणित का पाठ्यक्रम में स्थान। गणित का पाठ्यक्रम में क्या स्थान है इसके बारे में हम लोग जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं गणित का पाठ्यक्रम में स्थान। जी हाँ, गणित का पाठ्यक्रम में स्थान, ठीक है, मतलब क्या स्थान है गणित का हमारे पाठ्यक्रम में, क्या उपयोगिता है, इन उपयोगिता के बारे में एक एक करके जो है हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला है किसी भी विषय की उपयोगिता का तथा किसी भी विषय की उपयोगिता तथा किसी भी विषय की उपयोगिता या पाठ्यवार स्थान उस बात पर निर्भर करता है कि वह दैनिक जीवन के लिए कितना उपयोगी है, वह दैनिक जीवन के लिए कितना उपयोगी है। मतलब क्या होता है, जैसे हम यदि किसी विषय के बारे में अध्ययन करना प्रारंभ करते हैं तो सबसे पहले जो बात हमारे जेहन में आती है, जो बात हमारे दिमाग में आती है कि मैं यह विषय को पढ़ रहा हूँ, यदि मैं इस विषय के बारे में अध्ययन कर रहा हूँ तो यह मेरे दैनिक जीवन में मेरा कितना सहायक होगा, यह मुझे कितना जो है मतलब सपोर्ट करेगा कि मैं इसको जो है इसमें रुचि लूँ पढ़ने में। सबसे पहली बात किसी भी विषय के लिए यही उत्पन्न होती है।
दूसरा, वह विषय की शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए कितना उपयोगी है। मतलब यदि उस विषय के बारे में गहन अध्ययन कर रहा हूँ तो वह शिक्षा के उद्देश्यों उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए कितना उपयोगी है, कितना अनुपयोगी है, मतलब कितनी उपयोगिता उसकी दिखेगी, कितनी नहीं दिखेगी, ये तत्व भी मायने रखते हैं। अगला, वह बालक के सर्वांगीण विकास में कितना उपकारी, मतलब बालक के सर्वांगीण विकास से तात्पर्य फ्रेंड कि वह बालक के शारीरिक विकास, बालक के मानसिक विकास, बालक के नैतिक विकास, बालक के सांवेगिक विकास, मतलब जितनी भी प्रकार के बालक के अंतर्गत विकास प्रक्रियाएं जुड़ी हैं उनसे वह उनसे वह कितना लाभप्रद है, मतलब कितना उपयोगी सिद्ध होता दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ेंगे। अतः हमें निरीक्षण करने पर अतः हमें निरीक्षण करने पर यह पता चलता है कि गणित की इन सभी उद्देश्यों की प्राप्ति करने के लिए खरा उतरता है। ठीक है, मतलब जब हम इन सभी प्रश्नों के हल ढूंढने का प्रयास कर, मतलब हल ढूंढने के बारे में सोचते हैं तो हम ये पाते हैं कि गणित इन सभी इन सभी तथ्यों की तथ्यों को जो है एक तरीके से सही साबित करता है और अपने सिद्धांतों पर, अपने नियमों पर बिल्कुल खरा उतरता है। मतलब कह सकते हैं कि गणित जो है, गणित में क्या करते हैं, गणित का हमारे दैनिक जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। आप लोग जानते भी हैं कि हम जानते हैं कि विभिन्न प्रकार की जो भी हम दैनिक जीवन में विभिन्न जोड़ घटाने या गुणा भाग संबंधित जो भी संक्रिया करते हैं उनमें विशेष रोल, विशेष महत्व गणित का ही होता है, आप सभी को पता है। तो इसलिए आप लोग समझ सकते हैं कि गणित शिक्षण में, गणित शिक्षण का हमारे दैनिक जीवन में कितना महत्वपूर्ण रोल होता है। इस रोल को आप इस लाइन के द्वारा समझ ही सकते हैं। यह बिल्कुल समझाने की बात नहीं है। ये एक अबोध बालक, मतलब जो गणित सीखना प्रारंभ कर रहा है, वह भी समझ सकता है कि गणित का कितना रोल होता है। यदि उसको अपने पापा से पैसे मांगता है तो पैसे के दौरान भी वह गणित के उपयोग को समझता है कि मेरी माता मुझे दो दो के दो सिक्के देंगे तो मेरे पास चार रुपये होंगे। अर्थात यहाँ पर उसके गणित के महत्व को दिखाया जा रहा है और दैनिक जीवन में सीधा सीधा इसका प्रयोग हो रहा है। तो पहला लाइन बिल्कुल स्पष्ट है, बिल्कुल क्लियर है। बात करेंगे वह विषय शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए कितना उपयोगी है। मतलब गणित जो विषय होता है यह क्या होता है, शिक्षा के जो उद्देश्य बना होते हैं उनकी प्राप्ति के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। कहने का मतलब फ्रेंड ये होता है कि ये क्या करता है, ये बच्चों के मस्तिष्क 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 जो होता है उनकी एक प्रकार से यह एक्सरसाइज करवाता है। तो बच्चे जितना ज़्यादा गणित के प्रति आकर्षित होंगे और गणित पे काम करेंगे, अर्थात गणित के सवालों को लगाएंगे, गणित के सवालों में उलझे रहेंगे, उससे उनके क्या होता है, मस्तिष्क का एक्सरसाइज होता है, जो बाकी विषय को सोचने या समझने के लिए उनके मस्तिष्क को और भी तीव्र और और भी कुशाग्र बनाता है। आगे, वह बालक के सर्वांगीण विकास के लिए कितना उपयोगी। मतलब फ्रेंड क्या होता है कि बालक के जितना भी मतलब जितनी प्रकार के विकास होते हैं उनमें किसी न किसी प्रकार से गणित का योगदान देखने को मिलता है। ये सारी बातें गणित, ये सारी बातें बिल्कुल बाकायदा निरीक्षण के द्वारा, बाकायदा निरीक्षण के द्वारा हम पाते हैं कि सारी बातें गणित विषय के संदर्भ में बिल्कुल सही बैठती हैं, बिल्कुल सही सिद्ध साबित होती हैं। आगे बात करेंगे फ्रेंड, देखिए क्या कह रहे हैं कि हम गणित शिक्षण करने पर, मतलब हमें हम निरीक्षण करने पर पता चलता है कि गणित इन सभी उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए बिल्कुल खरा उतरता है, मतलब किसी भी प्रकार की कमी उसके अंदर देखने को हमें नहीं मिलती है। आगे बात करेंगे, गणित की उपयोगिता को देखते हुए कोठारी कमीशन ने कहा है कि गणित को पहली से दसवीं तक अनिवार्य विषय बना देना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि कोठारी आयोग ने गणित को किन कक्षाओं तक अनिवार्य विषय बनाने की संकल्पना या अनिवार्य विषय बनाने का आ, मत जो है प्रस्तुत किया था। तो आपका जवाब होगा कि कोठारी आयोग ने कक्षा एक से लेकर दस तक, जी हाँ, कक्षा एक से लेकर कक्षा एक से लेकर दसवीं तक के बच्चों के लिए गणित अनिवार्य विषय बना देने की बात कही थी, अर्थात यह मत इन्होंने प्रस्तुत किया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, मैं आपको फ्रेंड मैंने आपको पहले बताया कि जो प्रश्न यहाँ से संभावित बन सकते हैं उन प्रश्नों पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये प्रश्न दो, दो से तीन प्रश्न अभी तक जो हमारे बन सकते थे उनमें हम लोग ने डिस्कस किया है। तो एक प्रश्न आपका ये भी है, तो आप लोग इसको थोड़ा सा एक बार और रिवाइज कर लीजिएगा मेरे साथ कि कोठारी कमीशन ने, कोठारी कमीशन, पहले आप लोग कोठारी कमीशन किसने दिया था तो आप लोग जानते रहेगा, इनका पूरा नाम दौलत सिंह कोठारी है। उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ के दौर में इन्होंने जो है कोठारी आयोग का गठन हुआ था। उस दौरान इन्होंने अपने जो है मतलब विचार दिए थे शिक्षा के संदर्भ में। तो उसी में उन्हीं उन्हीं दौरान, उसी टाइम पीरियड के दौरान इन्होंने कहा था कि गणित को कक्षा एक से दस तक के पाठ्यक्रम के लिए अनिवार्य विषय के रूप में कर देना चाहिए, जिससे सभी बच्चे गणित को पढ़ सकें और दैनिक जीवन में और अपने शैक्षिक जीवन में इसका उपयुक्त लाभ उठा सकें। परंतु कुछ लोग, देखिए, जब कोई बात कोई कहता है तो उसके आलोचक भी बहुत सारे होते हैं। जैसे कोई विचारक कोई बात या कोई तर्क रखता है तो उसके आलोचक भी रहते हैं जो उसकी बात को नकारने के लिए रहते हैं। तो जैसे इनकी बात को भी नकारा गया। कुछ लोगों ने कहा कि अभी उस बात को स्वीकार नहीं करते हैं, परंतु कुछ लोग क्या करते हैं, अभी उस बात को स्वीकार नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये लोग आलोचक हैं। किसके? दौलत सिंह कोठारी के। गणित के पाठ्यक्रम में, गणित के पाठ्यक्रम में गणित को पाठ्यक्रम में उच्च स्थान देने के लिए या अनिवार्य विषय बनाने के लिए के कारण, ठीक है, मतलब उन्होंने कुछ कारण भी प्रस्तुत किया कि भाई क्यों इसको अनिवार्य विषय बनाना चाहिए। क्योंकि दौलत सिंह कोठारी, मतलब कोई भी विचारक जब कोई भी बात करता है, ठीक है, कोई भी मनोवैज्ञानिक जो कोई भी बात करता है, कोई भी शिक्षाविद जब कोई बात करता है तो उसके पीछे एक ठोस रीजन होता है, एक सॉलिड हमारा जो होता है एजप्शन होता है, मतलब सॉलिड जो तर्क होता है उसी के आधार पर वह बात करता है। वह ऐसे हवा हवाई की बातें नहीं करता है। उसके पास सामने वालों को समझाने के लिए एक प्रबल तर्क रहता है, प्रबल कारण उपस्थित रहता है, जिससे वह अपनी बात को मनवाने में सफल हो जाता है। तो उन्हीं कारणों के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्यों गणित को कक्षा एक से लेकर दस तक के अनिवार्य विषय बनाना चाहिए। उन्हीं कारणों पर जो है एक एक करके हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो पहला कारण है कि यह विज्ञान विषयों का आधार है। जी हाँ फ्रेंड, यह विज्ञान विषयों का आधार है। अब किस प्रकार से आधार है हम देखेंगे तो गणित के बिना विज्ञान का अस्तित्व असंभव है। जी हाँ फ्रेंड, गणित के बिना विज्ञान का अस्तित्व जो है वह बिल्कुल अत, अत, मतलब असंभव है, कह सकते हैं। मतलब मतलब कि बिना हम जो है गणित अध्ययन के विज्ञान के अध्ययन की कल्पना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि किसी न किसी रूप में गणित जो है विज्ञान से जुड़ा हुआ है। तो बिना इसके अध्ययन किए हैं हम विज्ञान के अध्ययन को पूरी तरीके से समझ नहीं सकते हैं या उसमें जो है पूरी तरीके से अपने आप को ढाल नहीं सकते हैं, क्योंकि बिना गणित के हम यह चीज़ ये चीज़ का अस्तित्व ही असंभव है। विज्ञान की सभी गणनाएँ, सिद्धांत तथा निष्कर्ष गणित की सहायता से निकाले जाते हैं। आप सभी को पता है विज्ञान में जितने सारे प्रयोग किए जाते हैं, उन प्रयोगों में संबंधित जो गणनाएँ होती हैं तथा जो भी सिद्धांत बनाए जाते हैं तथा जो भी निष्कर्ष निकाले जाते हैं, उनमें किसी न किसी रूप में गणित का योगदान जरूर से ज़रूर रहता है। इसलिए विज्ञान विषय की कल्पना यदि आप कर रहे हैं तो गणित विषय को आप छोड़ नहीं सकते हैं। सबसे पहला रीजन यह होता है गणित को अनिवार्य विषय बनाने का, क्योंकि यह विज्ञान विषय का एक प्रमुख आधार होता है। तो I hope इस पॉइंट को आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। बात करेंगे अगले महत्वपूर्ण कारण के बारे में। गणित एक यथार्थ विज्ञान है। गणित एक यथार्थ विज्ञान है। चलिए, गणित एक यथार्थ विज्ञान है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो गणित देखिए यथार्थ विज्ञान विज्ञान का मतलब क्या होता है कि इसमें वास्तविकता दिखाई जाती है। इसमें किसी प्रकार के जो है, किसी प्रकार के भ्रम की बातें नहीं की जाती, किसी प्रकार के जो है भूत की बात, भूत या वर्तमान की बातें नहीं, इसमें वास्तविकता की बातें की जाती है। मतलब जो चीज़ है, जो चीज़ है वह बिल्कुल प्रति, मतलब बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से दिखाया जाता है। मतलब अप्रत्यक्ष चीज़ें का इसमें उदाहरण के रूप में नहीं लिया जाता है। मतलब प्रत्यक्ष चीज़ें, प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष तथ्यों पर बात की जाती है। गणित सभी प्रत्यक्ष, प्रत्यय, सूत्र, सिद्धांत, निष्कर्ष सही, निश्चित या यथार्थ होते हैं। करेंगे मतलब फिर जितने भी इसके सारे प्रत्यय मतलब नियम होते हैं, सूत्र होते हैं, सिद्धांत होते हैं, निष्कर्ष होते हैं, वो बिल्कुल सही और यथार्थ होते हैं, बिल्कुल निश्चित और यथार्थ होते हैं। जैसे कि चार और पाँच नौ होता है तो प्रत्येक व्यक्ति के लिए निश्चित है, कोई उसे आठ या सात नहीं कर सकता है, ये बिल्कुल क्लियर है भाई। जैसे दो प्लस दो चार होता है तो ये हर व्यक्ति के लिए चार है, चाहे वह बालक हो, चाहे वह हमारा मतलब हमारे मतलब चाहे वह पाँच वर्ष का बालक हो, चाहे वह दस वर्ष का बालक हो, चाहे वह पंद्रह वर्ष का बालक हो, मतलब सभी बालकों के लिए दो प्लस दो चार होता है। यह बिल्कुल यथार्थ होता है, यह किसी भी कंडीशन में, किसी भी घड़ी में कभी भी बदल नहीं सकता है। इसीलिए हम लोग ने कहा है कि गणित एक यथार्थ का विज्ञान है, क्योंकि इसमें तथ्य जो होते हैं, जो नियम होते हैं, जो हमारे सिद्धांत होते हैं और जो निष्कर्ष होते हैं, वह बिल्कुल प्रत्यक्ष होते हैं, बिल्कुल यथार्थ होते हैं। उसमें किसी भी प्रकार की भावनाओं या कल्पनाओं का प्रभाव नहीं होता है कि ये चीज़ें इस कंडीशन में बदल सकती हैं। जो चीज़ें होती हैं बिल्कुल निश्चित होती हैं, बिल्कुल क्लियर होती हैं। आगे, गणित बच्चों की तार्किक क्षमता का विकास करता है। ये तो मैंने स्टार्ट में ही डिस्कस कर लिया था कि किस प्रकार से बच्चों में ये तर्क करने को प्रबल देता है, मतलब तर्क करने को प्रबल, प्रबल मतलब तर्क करने को एक प्रगति प्रदान करता है। कहने का मतलब क्या होता है कि जब बच्चा गणित शिक्षण करता है तो उस दौरान क्या करता है कि वह चीज़ों को जो तर्क करने की प्रवृत्ति है उसके अंदर क्या है, अधिक मात्रा में विकसित होती है। जब शिक्षक गणित शिक्षण का कार्य करता है और उसकी समस्याओं का समाधान करता है तो बालक क्या करता है, उसमें और भी तार्किक अध्ययन करता है कि इस सर इस समस्या को किस प्रकार से हल कर रहे हैं, क्या मैं इस समस्या को इस तरीके से हल करता हूँ, हल कर सकता हूँ, या यह समस्या इस रूप में अगर बदल जाएगी तो इसका जवाब क्या होगा। मतलब एक ही प्रश्न से विभिन्न प्रकार के तर्क उसके मस्तिष्क में आते हैं। ऐसा केवल गणित विषय के ही साथ होता है, क्योंकि तर्क करने की जो एक अच्छी खासी अच्छी खासी समझ होती है वह गणित विषय से ही उत्पन्न होती है। अन्य विषयों में तर्क का सहारा वो लेता है, हम नहीं कह सकते विज्ञान विषय में वो तर्क का सहारा लेता है, लेकिन जितना गणित विषय में वो तर्क का सहारा लेता है उतना अन्य विषयों में अन्य विषयों में उसकी तुलना में बहुत कम तार्किक का अध्ययन कर पाता है। तो तर्क करने की प्रवृत्ति की अच्छी खासी मात्रा में विकास इसे इसमें जो है इसके अंतर्गत होता है। आगे इसीलिए क्या है, गणित एक तार्किक विषय के अंतर्गत देखा जा सकता है। गणित की प्रत्येक समस्या को हल करने के लिए तर्कपूर्ण विचार करना होता है, इससे बच्चों की तार्किक क्षमता बढ़ती है। यही बातें मैंने आपको अभी एग्जाम्पल के रूप में समझाया कि जितनी भी समस्याएँ होती हैं उसको उसका समाधान करने के लिए विभिन्न प्रकार के तर्क जो है शिक्षक के द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं, जिससे बालक में तार्किक विकास की मात्रा में वृद्धि होती है और उसमें तर्क करने की क्षमता का भी विकास होता है। ठीक है, क्योंकि शिक्षक क्या करता है, एक समस्या को विभिन्न प्रकार से बच्चों के सामने प्रस्तुत करता है। जब वो विभिन्न प्रकार से बच्चों के सामने समस्याओं को प्रस्तुत करता है तो बच्चे भी विभिन्न प्रकार से हल ढूँढने के लिए अपने मस्तिष्क में जो है तर्क करने लगते हैं। तो जब वो तर्क करते हैं तो उनके मस्तिष्क का विकास होता है, साथ साथ उनके तार्किक क्षमता का भी विकास होता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो गणित हमारा है बच्चों की तार्किक क्षमता का विकास करता है। ठीक है फ्रेंड, आगे बढ़ेंगे, अगले पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। अगला देखिए, अगला पॉइंट हमारा है, चलिए अगला है गणित हमारे दैनिक जीवन में जुड़ा हुआ है। ठीक है, गणित हमारे दैनिक जीवन में जुड़ा हुआ है। कैसे जुड़ा है ये हम सभी जानते हैं। हम चाहे गणित को अपने जीवन से अलग नहीं कर सकते। ठीक है, मतलब हम कितना भी चाहें कि गणित हमारे जीवन से अलग हो जाए, या गणित का मुझे कोई भी उपयोग न करना पड़े, या गणित में किसी भी प्रकार से अपने जीवन में मैं इसका इम्प्लीमेंट नहीं करूँगा, मैं इसको जो है अपने लिए यूजफुल नहीं बनाऊँगा, न चाहते हुए भी, मतलब अगर आप ये चाह रहे हैं, आपके मस्तिष्क में ये विचार आता है कि मैं गणित का अपने जीवन में किसी भी प्रकार से हस्तक्षेप नहीं लाऊँगा, तब पर भी न चाहते हुए भी आप अपने दैनिक जीवन में बिना गणित के जो है आप अपने दैनिक जीवन को आगे बढ़ा नहीं सकते हैं। इसलिए यह इतना उपयोगी होता है कि बिना इसके एक व्यक्ति के दैनिक जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। ठीक है, इसलिए हम प्रतिदिन के जीवन में गणित का उपयोग निश्चित रूप से करते हैं। यह बिल्कुल तथ्य है, सार्वभौमिक तथ्य है कि किसी न किसी रूप में, किसी न किसी तरीके से हम गणित का इस्तेमाल अपने दैनिक जीवन में जरूर करते हैं, चाहे वह मार्केटिंग हो, चाहे अन्य भी अन्य विभिन्न कार्यों में जो भी हम एक दैनिक जीवन में जो भी हम कार्य हम करते हैं, उन सभी कार्यों के समय अवधि में किसी न किसी रूप में गणित का इस्तेमाल जरूर किया जा सकता है। आगे, गणित अन्य विषयों के अध्ययन में भी सहायता प्रदान करता है। किस प्रकार से सहायता प्रदान करता है, हमने बताया फ्रेंड कि हमारे मस्तिष्क का क्या करता है, एक अच्छी खासी मात्रा में एक्सरसाइज करवाता है। जब हम किसी विषय को लेकर हमारा जो मस्तिष्क है मतलब ज़्यादा शार्प होता है, मतलब हम जब वर्क करते हैं, जब हम समस्याओं का समाधान ढूंढने का प्रयास करते हैं, तो उस समय क्या होता है, हमारा मस्तिष्क एक अत्यंत एक मतलब अत्यंत तीव्र गति से कार्य करता है और अत्यंत मतलब कह सकते हैं कि एक रोचक तरीके से कार्य करता है, जो अन्य विषयों को समझने के लिए काफ़ी काफ़ी मजबूत और काफ़ी ठोस जो है तर्क हमारे सामने प्रस्तुत करता है। आगे चलिए, गणित होता है फ्रेंड, गणित बच्चों में क्या करता है, आत्मविश्वास व सत्य की भावना का विकास करता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि जब बच्चे क्या है गणित की गणित शिक्षण का मतलब कार्य करते हैं या कक्षा में गणित पढ़ते हैं, तो जब वो समस्याओं का समाधान कर लेते हैं, जो समस्याएं शिक्षक के द्वारा उनको दी जाती हैं, यदि उसका समाधान वो ढूंढ लेते हैं तो उनमें एक कॉन्फिडेंस पैदा होता है। साथ ही साथ उनमें सत्य बोलने की भावना का भी विकास होता है कि मतलब जब उनके पास सही उत्तर आता है तभी वो जवाब देते हैं, जब उनका उत्तर नहीं आता तो जवाब नहीं देते हैं। इससे क्या होता है, उनमें आत्मविश्वास और सत्य बोलने की भावना का भी विकास होता है और यह उनके सामाजिकरण में काफ़ी मददगार होता है कि मैं मुझे यदि सही किसी समस्या का यदि मैं सही उत्तर पता है तो ही मैं जवाब दूं, गलत उत्तर मेरे द्वारा न दिया जाए, इस प्रकार का संदेश उनके तक पहुंचता है, जो उनके सामाजिक जीवन में काफ़ी प्रभाव छोड़ता है। आगे, गणित बच्चों के सर्वांगीण विकास में सहायक होता है। गणित बच्चों के सर्वांगीण विकास में सहायक होता है, मतलब फ्रेंड जो उनका सामाजिक विकास है, जो उनका नैतिक विकास होता है और जो उनका शारीरिक विकास होता है, उसमें किसी न किसी प्रकार से गणित निश्चित तौर पर सहायक होता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि गणित बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है फ्रेंड। तो ये था आज का क्लास फ्रेंड। आज हम लोगों ने जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो हमारे कोठारी आयोग ने जो गणित को अनिवार्य विषय बनाने की बात की थी, उनसे रिलेटेड जो उन्होंने कारण दिए थे उन कारणों पर एक एक करके चर्चा किया। तो ये था आज का क्लास। आई होप आप लोगों ने एंजॉय किया है। अगले क्लास में हम लोग एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जहाँ से प्रतिवर्ष परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस क्लास को आप लोग फ्रेंड एक से दो बार देखिएगा, जो टॉपिक आपको नहीं समझ में आएगा उस टॉपिक को दो से तीन बार वीडियो को देखेंगे, निश्चित तौर से आप अपने डाउट को क्लियर कर पाएंगे। मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.